भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार पवन सिंग का नया गाना हुआ रिलीज, रिलीज होते ही गाना हुआ वाइरल, मिले लाखो व्यूज लोग खबरों में बने रहते हैं लेकिन पवन सिंग को खबरों में बनने की जरुरत ने हैं उन पर खबर बन जाती है जी हाँ आज हम आपको बता रहे हैं कि पवन सिंग किस कदर हमेशा मीडिया में चाये रहते हैं उन पर खबरे बनती हैं आपको बता दे आज कल भोजपुर कितने भी बड़े सितारे हों निरहुआ हों सभी टीवी पर चाये हुए हैं जो बॉलीवुड में ड्रग मामला चल रहा है और टीवी पर वो बड़े बड़े चैनलों के साथ चाये हुए हैं लेकिन एक एकलौते पवन सिंग हैं जिनहें इन सब से कोई फरक नहीं पड़ता औ और अपने काम पे कॉंसेंट्रेट कर रहे हैं और नियूज उन पर बन जा रही है जी हां पवन सिंग के एक गाने ने जो आज कल बहुत धमाल मचाया हुआ है आप देख सकते हैं हमारे वीडियो पर कि किस तरह से पवन सिंग चाये हुए हैं अपने इस गाने को लेकर पवन सिंग का नजर मिलाओ बबवान से सभी ने दर्शुकों के दिल पर एक अलग छाप छोड़ी है इसकी सिर्फ एक ही वज़े है कि पवन को जानने वाले बहुत सारे लोगों का एक ही सुर में ये कहना है कि पवन सिंग अपने गानों के एक एक लाइन पर बहुत वर्क करते है और ऐसा वक भुचपुरी इंडस्री में कोई नहीं करता लोग एक दिन में 10-10-20-20 गाने तकरीबन 33 गाने रिकॉर्ड करके चले जाते हैं और लोग दुबारा नहीं पूसते उस गाने और पवन से इकलोते ऐसे एक्टर और सिंगर हैं जो कि अपने काम पसाथ ही साथ अप बहुत ही प्रोटेक्टिव हैं और जब तक उन्हें यह नहीं लगता कि हां अब वो पर्फिक गा दिये हैं वो माइक छोड़कर नहीं हटते तो आप समझ सकते हैं पवन जैसा सुपस्टार सुपस्टार क्यों है क्योंकि वो अपने काम को बहुत ही एहमियत देते हैं और अ अच्छा गाते हैं पवन सिंग बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं बोचपुरिया जगत इसलिए शायद पवन सिंग का दिवाना है क्योंकि बड़ी ही मांदारी से कोई काम पवन सिंग करते हैं इसलिए शायद काम्याबी उनके कदम चूमती है बोचपुर जगत की होट मसाले दर गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब के ना बिल्किन न भूले है